Chairman joint chief of staff है, वो इमरान खान को मिलने जेल चला गया।
हाँ, कहते ਪੈਰੀਂ ਪੈ ਗਏ कहते ਪੈਰੀਂ ਪੈ ਗਏ जाके।
मतलब मतलब एक।
इमरान खान का नहीं, गेट आउट, एब्सोल्युटली नॉट। हाथ में तस्बीह थी, कुरान हाथ में था, अंदर सुना जेल में नमाज कराते हैं।
मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के लिए शॉकिंग भी था। जो इमरान खान साहब ने जो मुतालबे किए,
जय हिंद दोस्तों, मेरे चैनल Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों इलेक्शन के बाद इमरान खान की बड़ी जीत हो गई और इमरान खान ने कहा है कि उसके साथ रिगिंग हुई है और रिगिंग अगर नहीं होती तो वो टू थर्ड मेजोरिटी के साथ सरकार बनाता। और इमरान खान ने जेल के अंदर से प्रोटेस्ट की कॉल दी है कि जब तक रिगिंग के नतीजे सही नहीं होते और उसे टू थर्ड मेजोरिटी नहीं दिया जाता तब तक ये प्रोटेस्ट चलेगा। तो इसमें ये खबर आ रही है कि Pakistan के जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उनके बंदे इमरान खान से मिले हैं और इमरान खान ने जेल में रह के उनसे तीन डिमांड की है और ये डिमांड सुन के पाकिस्तानी आर्मी के होश उड़ गए हैं। तो पाकिस्तानी मीडिया आज इसके बारे में बातचीत करे कैसे पाकिस्तानी आर्मी ने इमरान खान के साथ बातचीत की है जेल के अंदर और इमरान खान ने उनके साथ तीन शर्तें रखी है। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके वीडियो देखते हैं।
ये डिसीवर है, दज्जाल है, ये सज्जी दिखा के खब्बी मारता है। इसने मिलना होता तो कभी भी इमरान खान से ये जेल ना जाते। इन जर्नैलों की जहनियत में जो इतनी शहंशाहियत और फिरौनियत है कि ये कभी जेल फोर स्टार नहीं जाएगा। ये इमरान खान साहब को बुलाएंगे, साथ जरार कैंप बुला लेंगे, कहीं बुला लेंगे, वहां बैठ के बात करेंगे, करनी है। ये सिर्फ ड्रामाबाजी है और वो आज साबित हुई कि बाकायदा तौर के ऊपर अरबों रुपया जो है वो खर्च किया जा रहा है फौज में।
ज़रा ये बताते हैं कि जो कंसेशंस ऑफ़र की गई उनमें एक तो ये था कि आपके लिए रिलैक्सेशंस आने वाले दिनों में पैदा की जाएंगी, आपको केपी में हुकूमत ना सिर्फ कायम करने का मौका दिया जाएगा बल्कि उसको अपनी मर्ज़ी से चलाने का भी मौका दिया जाएगा, लेकिन हुकूमत चलने दें ताकि स्टेबिलिटी आए, क्योंकि मुल्क में इकनॉमिक क्राइसिस बहुत संगीन है और अगर ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ही कंटिन्यू की तो फिर हालात Pakistan के लिए संगीन हो जाएंगे माशी तौर पर और हम डिफ़ॉल्ट की तरफ जा सकते हैं। तो आप वसी तर कौमी मुफाद इमरान खान साहब हैं, उनकी तरफ से जो जवाब दिया गया वो बड़ा दिलचस्प है और वो कई लिहाज से मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के लिए शॉकिंग भी था। जो इमरान खान साहब ने बातें की, जो मुतालबे किए, एक तो इमरान खान साहब ने कहा कि आप जो सीटें मेरी रिगिंग करके चुराई गई हैं वो वापस कीजिए। दूसरी बात इमरान खान साहब ने फ़ौज के इदारे को कही कि को पैगाम दिया जनरल साहब के ज़रिए कि आप मज़ीद अब इंटरफेयर करना बंद कर दें।
Joint chief of joint staff की जो है मुलाकात हुई है, वो पहुंचे हैं अडियाला जेल और उनकी मुलाकात हुई है इमरान खान के साथ। अब ये हुई है या नहीं हुई हमारे हाथ खड़े हैं क्योंकि हमें नहीं पता, लेकिन क्योंकि खबर चल रही है तो मैं आपको बता रही हूँ। एक उन्होंने कहा इनफ इज इनफ और दूसरा उन्होंने कहा है कि ये प्रोटेस्ट होगा, हम इसको नहीं मानेंगे। और तीसरी बात ये भी नजर आ रही है जो कि पहले का पता है और अभी भी सामने आ रही है, और वो ये है कि पीटीआई यानी कि इमरान खान की जो पार्टी है वो किसी से मिलना नहीं चाहती, किसी से मिलके हुकूमत नहीं बनाएगी, बल्कि वो अलग हुकूमत बनाएंगे और उन्हीं की हुकूमत बनेगी। ये अब एक ऐसी मुश्किल सिचुएशन है कि अगर किसी के साथ मिले बगैर हुकूमत बनाने पे बात पे अड़े रहते हैं तो फिर ये मामला हल नहीं होने वाला, यानी फिर जो है वो देखें क्या होता है कि इसमें क्या सिचुएशन। अच्छा, अब उसमें जब आप ये देखें कि प्रो, जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं, अब ये बात कही जा रही है कि इस्लामाबाद एंड पिंडी सोर्सेज ये कह रहे हैं that last night chairman joint chiefs के गुज़िश्ता रात chairman joint chiefs met Imran Khan in Adiala jail in an initiative to find a solution to this crisis.
वो उन्होंने एक फेक न्यूज फैलाई हुई है तार साहब इमरान खान की पार्टी ने कि जो chairman joint chief of staff है वो इमरान खान को मिलने जेल चला गया।
हाँ, कहते ਪੈਰੀਂ ਪੈ ਗਏ, कहते ਪੈਰੀਂ ਪੈ ਗਏ जाके।
मतलब मतलब एक
इमरान खान का नहीं, गेट आउट, गेट आउट। मैंने भी सुना, एब्सोल्युटली not. इमरान खान का एब्सोल्युटली not. हाथ में तस्बीह थी, कुरान हाथ में था, आधा पाक उन्होंने कुरान तो हिफ्ज़ कर लिया ना, अंदर सुना जेल में नमाज कराते हैं। उन्होंने कहा एब्सोल्युटली not, मैं हकीकी आजादी, हकीकी। ओ यार खुदा दा ना लो यार। लेकिन ये चीमा साहब पर आवाजें पता है तब निकलती जब नाश्ता फ्रूट और योगर्ट के साथ पेश किया जाए, जब मर्जी की मर्जी का स्टेशनरी बाइक दिया जाए, फिर लौंडे लपाड़े इस तरह की बातें बाहर करते हैं। ਅੰਦਰੋਂ ਚੀਕਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਨ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ। ਚਲੋ ਕਰ ਲੈਣ ਸਵਾਦ ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ अगर इस तरह चलाना है तो ठीक है, अगर this is how you want to run Pakistan, do it, let's see it. छिहत्तर साल में तो कुछ नहीं हुआ, अब आप सोच रहे हैं एक सौ छिहत्तर साल मजीद, लेकिन जो हालात आपके इस तरह चलेगा।
को अब ज़ाहिर है ये खुल के नहीं कर सकते, लेकिन सबसे बड़ा एक्सटॉर्शन मनी है ना, वो पाकिस्तान आर्मी के लोग लेते हैं। ख़ास तौर पे कराची के जो बिजनेसमैन हैं वो रेंजर्स उनसे भत्ता लेती है। और इसके अलावा फिर पीपल्स पार्टी भी एक डाकुओं की पार्टी है, उनका भत्ता अलग होता है। तो बिजनेस कम्युनिटी अब तंग है। इसके अलावा अब ये जो सरकारी एमक्यूएम है, इनका भत्ता भी बहुत ही ज़्यादा होता है, ये भी डरा धमका के। और बिजनेसमैन आपको पता है डरा हुआ होता है। आप मुंबई इंडिया की मिसाल ले लें, उस उस जैसी सिचुएशन इस वक्त एक्सटॉर्शन की है, लेकिन कम अज़ कम मुंबई में डॉन दाऊद इब्राहिम और गुंडे गैंग्स जो होते थे वो लेते थे। यहाँ पे आर्मी ले रही है, यहाँ पे गवर्नमेंट ले रही है पीपल्स पार्टी की, और यहाँ पे पॉलिटिकल पार्टी ले रही है। तो फिर आप बाकी गुंडों का सोचें जो छोटे छोटे इलाके में गुंडे होते हैं, तो छोटे से बड़े बिजनेसमैन सब भाग रहे हैं।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो इसमें क्या सच्चाई है मुझे नहीं पता, पर अगर ये सच भी हो तो मुझे कोई हैरानी नहीं हुई, क्योंकि पाकिस्तानी आर्मी की जैसी नौटंकी है इसमें कोई हैरानी नहीं हुई कि उन्होंने इमरान खान के साथ मिलकर फिर से डील करने की कोशिश की हो, ये देखते हुए कि इमरान खान की पॉपुलैरिटी क्या है और इमरान खान की वजह से पाकिस्तानी आर्मी को जो गालियाँ पड़ रही है, तो वो देखते हुए इसमें कोई हैरानी नहीं हुई अगर पाकिस्तानी आर्मी ने सच में जेल में इमरान खान के साथ मिलके कोई डील निकालने की कोशिश की हो पाकिस्तान में स्टेबिलिटी लाने के लिए, और पाकिस्तान में जो इमरान खान के समर्थक है वो पाकिस्तानी आर्मी को जो गालियाँ निकाल रहे हैं उसे ख़त्म करने के लिए। तो साजिद तरार साहब जो हंस रहे इस पे कि ये झूठ है, तो अगर ये सच हो तो मुझे कोई हैरानी नहीं है, क्योंकि इमरान खान ने पाकिस्तान में जैसी हालत कर दी है कि पाकिस्तानी आर्मी इसे बिना इमरान खान के समर्थन के बिना सुलझा नहीं सकती। अब पीटीआई समर्थक पाकिस्तानी आर्मी के खिलाफ निकल आए हैं। अगर किसी भी तौर पर पाकिस्तानी आर्मी ने अगर इन्हें दबा भी दिया तो अंदर से ही ये पाकिस्तानी आर्मी के खिलाफ ही रहेंगे और फ्यूचर में कोई बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तानी आर्मी यहाँ पे कैच 22 सिचुएशन में फंस गई है। अगर वो इमरान खान को लाती है तो इमरान खान पाकिस्तानी आर्मी को छोड़ेगा नहीं, और इमरान खान को अगर नहीं लाती है तो पीटीआई समर्थक पाकिस्तानी आर्मी को छोड़ेंगे नहीं, और पाकिस्तानी तो पाकिस्तानी आर्मी यहाँ पे बुरी तरह से फंस गई है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत किया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.